जय हिंद दोस्तों। दोस्तों Bihar daroga के लिए जो आपका सेट है डेली बेस पे स्टार्ट कर दिया गया है। अगर आपको दरोगा का तैयारी करना है तो मेरे भाई आपको पहले से लगना पड़ेगा। आप ये मत वेट कीजिए कि जब वैकेंसी आएगा फॉर्म हम भर लेंगे तो तैयारी करेंगे। देखिए तब आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, कुछ नंबरों से आप छूट जाएंगे। अगर आपको तैयारी करना है दरोगा का रियल में तो आपको पहले से लगना पड़ेगा, क्योंकि जब आपका फॉर्म आ जाएगा तो आपको तीन से चार महीने का ही टाइम मिलेगा पीटी एग्जाम के लिए, तो आप पहले से लगिए। और देखिए मैं आपको एग्जाम की तैयारी के लिए Bihar daroga के लिए मैं Gyan bindu gs अकेडमी की तरफ से आपका सेट प्रोवाइड करा रहा हूँ, जो कि Gyan bindu gs अकेडमी हमारे प्यारे गुरुजी रोशन आनंद सर के द्वारा ये आपका तैयार किया गया। क्वेश्चन आपको एकदम एग्जाम की तरह ही फील होगा, तो आप इसको आराम से लगाइए, एक एक क्वेश्चन को डिटेल देखिए। और डिटेल जो है मैं आपको दो चार दो सेट के बाद आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराऊंगा, आप उसको टेंशन मत लीजिए और पूरा क्वेश्चन देखा कीजिए। इससे आपको क्या मालूम होगा कि आप कहाँ पे सही कर रहे हैं, कहाँ पे गलत कर रहे हैं, आपको कहाँ पे क्वेश्चन एकदम नहीं आ रहा है, क्वेश्चन का पैटर्न क्या है, ये सब आपको मालूम होगा, ठीक है। और रही बात टारगेट बैच का, देखिए टारगेट बैच Bihar daroga वालों के लिए स्टार्ट कर दिया गया है। टारगेट बैच में बहुत लोग जुड़ रहे हैं। अगर आपको टारगेट बैच में ज्वाइन होना है तो आपको एक मिनिमम फ़ी पेमेंट करना है और सभी जानकारी जो है आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। आप टारगेट बैच में क्या क्या मिलेगा मैं एक बार मैं आपको फटाफट बता दे रहा हूँ। देखिए टारगेट बैच में जब आप ज्वाइन होंगे तो मार्केट में जो भी Bihar daroga का सेट आपका यहाँ पे नया सेट आएगा वो सब आपको पीडीएफ के फॉर्म में डिस्कशन के साथ दिया जाएगा। कोई भी सेट जो है आपको मार्केट से लेना नहीं पड़ेगा अगर आप हमसे एक बार जुड़ जाते हैं तो। Bihar एसएससी के लिए करीबन 400 से 500 लोग हमसे जुड़े हुए थे और वो लोग एक भी सेट मार्केट से नहीं खरीदे थे। अभी भी हमारे ग्रुप में वो लोग जुड़े हुए हैं। अभी तो मान के चलिए एक तरीके से पेपर लीक का मामला है, जैसे ही वो क्लियर होता है उन लोग का फिर से स्टार्ट हो जाए हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको जुड़ना है तो आप जुड़ लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सभी चीज़ के बारे में जानकारी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न हम देख लेते हैं। ये हमारा रहा सेट नंबर सेवन। अब थोड़ा सा हम क्वेश्चन सेट के बारे में जानकारी आपको दे देते हैं। देखिए आपको एग्जाम में और यहाँ पर आपको सौ क्वेश्चन का सेट मिलते मिलेगा। एग्जाम में भी आपका सौ क्वेश्चन का पेपर होगा और एग्जाम में आपको दो घंटे का टाइम मिलेगा, ठीक है। एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है तो हमारा सौ क्वेश्चन यहाँ पे दो सौ नंबर का होगा। नेगेटिव के लिए बहुत लोग यहाँ पे कमेंट करते हैं कि दस पे है कि पाँच पे है। देखिए यहाँ पे जीरो पॉइंट टू आपका यहाँ पे निगेटिव दिया गया है, ठीक है। अगर आप दस प्रश्न गलत करते हैं तब आपका यहाँ पे एक सही प्रश्न का अंक जो है काट लिया जाएगा। तो आपको परेशान नहीं होना है, आप निगेटिव आप यहाँ पे कर सकते हैं। निगेटिव मतलब क्या है कि आप यहाँ पे एक तरीके से रिस्क लेके आराम से सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं, ज़्यादा आपका यहाँ पे निगेटिव नहीं जाएगा, ठीक है। चलिए पहला प्रश्न हम देख लेते हैं। किस विद्वान ने कांग्रेस के वार्षिक सम्मेलन को तीन दिन का तमाशा बताया है? देखिए कौन से विद्वान ने कांग्रेस अधिवेशन या फिर कांग्रेस वार्षिक सम्मेलन को तीन दिन का यहाँ पे तमाशा बताया है? तो ये बताया था आपका अश्विनी कुमार दत्त ने। Ashwini Kumar Dutt, option number B. निम्नलिखित में से कौन अठारह सौ पचासी में स्थापित बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन के संस्थापकों में से एक था?
आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर टू का ए हो जाएगा, फिरोज शाह मेहता। फिरोज शाह मेहता जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे प्रश्न है कि मजम उल बहरीन किसकी रचना है? मजम उल बहरीन जो है ये किसकी रचना है? तो ये आपको देखने को मिलता है दारा शिकोह का। किसका मिलता है? दारा शिकोह का। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। न्यायावतार, न्यायावतार किसकी रचना है बताइएगा। न्यायावतार जो है ये आपका किसकी रचना है? तो ये आपको देखने को मिलता है सिद्धसेन का। Siddhasen option number B right हो जाएगा। लूस स्मूथ अनावृत कंडुआ किस फसल में होने वाला रोग है? तो ये जो आपका रोग होता है दोस्तों ये आपको अधिकतर देखने को मिलता है गेहूं में। गेहूं में ये रोग आपको अधिकतम देखने को मिलता है। आंसर हमारा यहाँ पे ए हो जाएगा। आगे प्रश्न है, बोल रहा है, देखिए आगे हमारा जो प्रश्न है बोला है कि पदारपुरी, पदारपुरी नस्ल जो है किस पशु का, यानी किस पशु का नस्ल है? ये नस्ल से आपको एक, एक क्वेश्चन एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा, चाहे वो गाय का हो, भैंस का हो, भेड़ का हो, बकरी का हो, ऊंट का हो, तो ये सब आपको जरूर देखने को मिलेगा। ये आपको मैं नस्ल का भी वीडियो आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, भैंस का है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पशुओं विशेषतः दुधारू गौ के अनुपूरक भोजन के रूप में प्रयुक्त जैव उर्वरक हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए एजोला। याद रखेंगे एजोला। संविधान के किस अनुच्छेद में उन परिस्थितियों को बताया गया है जिनके कोई विधेयक जो है व्यपगत अथवा समाप्त हो जाते हैं? ये कौन से अनुच्छेद में है दोस्तों? तो ये आपको देखने को मिलता है अनुच्छेद 107 में। अनुच्छेद 107 ऑप्शन नंबर बी। अधीनस्थ विधान संबंधी समिति का जो गठन है कब हुआ था? ये आपका हुआ था समिति का गठन उन्नीस सौ तिरपन में। ऑप्शन हमारा यहाँ पे डी इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ तिरपन में। राज्यसभा के महासचिव की नियुक्ति जो है की जाती है किसके द्वारा? देखिए राज्यसभा की जो नियुक्ति है दोस्तों यह आपका उपराष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। आंसर हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा। भारत के उच्चतम न्यायालय ने निम्नलिखित में से किस एक के बाद आत्महत्या के अधिकार को मूल अधिकार जो है स्वीकार किया था? आंसर हो जाएगा option number A P Rathinam बनाम भारत संघ उन्नीस सौ चौरानवे जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऑपरेशन जीरो आवर का संबंध किससे है? देखिए ऑपरेशन जीरो आवर का जो संबंध है दोस्तों ये आपको देखने को मिलता है भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी तथा कांग्रेस के मुख्य नेताओं को गिरफ्तार करना, यही हमारा ऑपरेशन जीरो आवर का संबंध हो जाता है।
निम्न में से कौन सा विकल्प जो है सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ आपका यहाँ पे लोक नृत्य और यहाँ पे राज्य दिया गया है। देखिए जो आपका यहाँ पे रऊफ दिया गया है ये आपका जम्मू कश्मीर हो जाएगा, जाबरो जो है आपका लद्दाख हो जाएगा, और पुंगी, पुंगी चोलम जो है ये आपका पंजाब, जो कि ये गलत है, ठीक है। रामानट्टम जो है ये आपका हो जाएगा केरला। तो आप सभी को अच्छे से याद रखेंगे। आगे प्रश्न है कि भारत में राष्ट्रपति के निर्वाचन के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सही नहीं है, यानी कौन सा गलत है। देखिए राष्ट्रपति के चुनाव की अधिसूचना जो है चुनाव आयोग द्वारा जारी किया जाता है, जो कि सही है। राष्ट्रपति के निर्वाचन में प्रत्येक एमएलए, एमएलए को वोट यानी को वोट का मूल्य अलग-अलग राज्य में अलग-अलग होता है, ठीक है। सी हमारा यहाँ पे गलत हो जाएगा। लोकसभा के सदस्यों के वोट मूल्य राज्यसभा के सदस्यों के वोट मूल्य के अधिक होता है, ठीक है, यही हमारा गलत हो जाएगा। और राष्ट्रपति चुनाव संबंधित सभी विवाद जो है उच्चतम न्यायालय द्वारा निपटारा किया, किया जाता है, निपटाया जाता है एवं उसका निर्णय जो है अंतिम होता है। ये भी हमारा पॉइंट जो है सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला है कि निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा भूटान से नहीं मिलती है? तो भूटान से नहीं मिलता, देखिए सिक्किम से मिलता है, असम से मिलता है, पश्चिम बंगाल से मिलता है, लेकिन त्रिपुरा से आपका यहाँ पे नहीं मिलता है, तो याद रखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्राकलन समिति के संदर्भ में सही नहीं है? यानी प्राकलन समिति के संदर्भ में आपका यहाँ पे सही नहीं है। देखिए इसका गठन जो है आपका सर्वप्रथम जान मथाई की सिफारिश पर 1950 में किया हुआ था, जो कि सही है। इस समिति में 30 सदस्य होते हैं तथा सभी सदस्य जो है लोकसभा से ही होते हैं, ये भी हमारा पॉइंट सही है। सी हमारा गलत हो जाएगा। इस समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति जो है लोकसभा अध्यक्ष द्वारा किया जाता है, जो प्रायः लोकसभा के विपक्षी दल के नेता होते हैं, तो यह हमारा यहाँ पे गलत हो जाएगा। डी गलत सही है यहाँ पे। देखिए इस समिति को स्थायी मित, मितव्ययिता समिति भी कहा जाता है, तो ये पॉइंट हमारा सही हो जाएगा। आगे है uranium corporation of India limited जो है कहाँ पर अवस्थित है? तो ये आपको देखने को मिलता है जादूगोड़ा में। कहाँ पे? Jaduguda, option number D. प्रशांत महासागरीय तटीय देशों को सुनामी से सुरक्षा प्रदान करने हेतु प्रशांत सुनामी चेतावनी प्रणाली की जो स्थापना है कब किया गया था? तो दोस्तों ये किया गया था उन्नीस सौ अंठानवे में, याद रखेंगे उन्नीस सौ अंठानवे में। निम्न में से कौन सा विकल्प जो है सही सुमेलित नहीं है, यानी गलत कौन सा है? देखिए आर्टिकल के बारे में दिया गया है, तो अनुच्छेद 155 जो है राज्यपाल की नियुक्ति, अनुच्छेद एक मुख्यमंत्री की नियुक्ति, अनुच्छेद 165 जो है महाधिवक्ता की नियुक्ति, अनुच्छेद आपका यहाँ पे एक सौ सड़सठ जो है यही हमारा गलत हो जाएगा। राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति जो कि ये गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, आगे है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है सही सुमेलित नहीं है। अब इसको बताइएगा अपने हिसाब से। जैसे हमारा यहाँ पे रॉबर्ट क्लाइव की बात कर लेते हैं, प्लासी युद्ध सही है, हेक्टर मुनरो बक्सर का युद्ध, लॉर्ड वेलेजली जो है आपका चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध, लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में आपका तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध नहीं हुआ था। तो इसमें पूछ रहा है कौन आपका यहाँ पे सुमेलित नहीं है, तो डी इसमें आपका हमारा गलत हो जाएगा। प्रसिद्ध लोक नाटक स्वांग का संबंध जो है किस राज्य से है? देखिए स्वांग का जो संबंध है दोस्तों ये आपको हरियाणा से देखने को मिलता है। आंसर हमारा यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। तृतीय दिल्ली दरबार के आयोजन के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो जो भारत के गवर्नर जनरल थे वो आपको देखने को मिलता है Lord Lord Hardinge, Lord Hardinge option number C. यदि पृथ्वी पर वायुमंडल न हो तो इसके कारण पूछ रहा है। यदि अगर पृथ्वी पर वायुमंडल नहीं हो तो दिन की अवधि जो है बढ़ जाएगा, दिन अत्यधिक गर्म, रात जो है आपका अत्यधिक ठंडा होगा और सभी सजीव जीवन जीने योग्य जो है नहीं रह जाएंगे। तो आंसर हमारा यहाँ पे इनमें से सभी उत्तर हो जाएगा। सम्राट अकबर द्वारा शुरू की गई झरोखा दर्शन पद्धति को किसने समाप्त कर दिया था? झरोखा दर्शन पद्धति तो ये जो समाप्त किया था औरंगजेब ने समाप्त किया था। आंसर हमारा यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। आगे प्रश्न है, बोला कि खैरुल खैरुल मंजिल नामक मदरसे की जो स्थापना है निम्नलिखित में से किसने किया था? तो ये जो किया गया था दोस्तों माहम अनगा के द्वारा, Maham Anga option number B. Bharat में प्रथम दिया सलाई कारखाने की स्थापना जो है किस शहर में हुई थी? दिया सलाई, अगर हम दिया सलाई की बात कर लेते हैं तो ये आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अहमदाबाद। याद रखेंगे अहमदाबाद ऑप्शन नंबर बी। जलोढ़ मिट्टी के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन जो है सही नहीं है? देखिए जलोढ़ मिट्टी की अगर हम बात कर लेते हैं तो इसमें ह्यूमस, इसमें ह्यूमस की मात्रा जो है काफ़ी अधिक होती है, यही हमारा पॉइंट गलत हो जाएगा। बाकी इसे कॉप या कछारी मृदा भी कहा जाता है, सही है। भारत के सर्वाधिक भूभाग में यही मिट्टी पाई जाती है, ये भी सही है। भारत के उत्तरी मैदान में यह मृदा का सर्वाधिक विकास जो है हुआ है। तो तीनों पॉइंट को आप अच्छे से याद रखेंगे। निम्न में से कौन सा कथन जो है सही नहीं है? तो सही नहीं है तो देखिए प्रांतों में द्वैत शासन के जनक जो है लॉर्ड मिंटो को माना जाता है, जो कि यही हमारा पॉइंट गलत हो जाएगा। लॉर्ड मिंटो को यहाँ पे प्रांतों में द्वैत शासन के जनक के रूप में नहीं जाना जाता है। आगे हमारा जो दिया गया है कि भारत शासन अधिनियम 1919 के द्वारा प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली की शुरुआत किया गया था, जो कि ये सही है। भारत शासन अधिनियम 1935 द्वारा केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली की यहाँ पे स्थापना किया गया था, ये भी सही है। भारत सरकार अधिनियम 1935 द्वारा भारत में संघीय शासन प्रणाली की स्थापना हुई है, तो ये भी हमारा पॉइंट सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है सही सुमेलित है, सॉरी सही सुमेलित नहीं है, यानी गलत कौन सा है? तो देखिए अबोर पहाड़ी ये आपको मिजोरम में देखने को नहीं मिलता है, तो यही हमारा जो है ऑप्शन के हिसाब से गलत हो जाएगा। बाकी जो हमारा मिकिर पहाड़ी है ये असम में स्थित है, और जयंतिया पहाड़ी है ये आपको मेघालय में देखने को मिलता है, और मिसमी पहाड़ी जो है ये आपको अरुणाचल प्रदेश में देखने को मिलता है। तो आंसर हमारा यहाँ पे ए गलत हो जाएगा। आगे हमारा प्रश्न है तीस नंबर, प्राचीन भारतीय महाजनपदों के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सही नहीं है, यानी कौन इसमें गलत है। देखिए, महाजनपदों का जो उदय है छठी शताब्दी ईसा पूर्व में हुआ था, जो कि सही है। महाजनपदों में गणतंत्रात्मक तथा राजतंत्रात्मक दोनों शासन अवस्था जो है अवस्थित था, ये ये भी सही है। उत्तर भारत का सबसे शक्तिशाली महाजनपद जो था वो आपका मगध था। कौन था? मगध, ये भी सही है। डी हमारा यहाँ पे गलत हो जाएगा। बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में सोलह तथा जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में बत्तीस महाजनपदों को सूचीबद्ध किया गया था, जो कि ये सरासर गलत है। ठीक है, चलिए, निम्न में से किस शास्त्रीय नृत्य को नटवरी नृत्य भी कहा जाता है? नटवरी नृत्य दोस्तों इसका आंसर आपका हो जाएगा कथक। कथक इसका सही आंसर हो जाएगा, आप इसको अच्छे से नोट करेंगे। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, सही पॉइंट इसमें से कौन सा है उसको हम देख लेते हैं। देखिए देखिए थर्टी टू की बात कर लेते हैं तो हमारा ऑप्शन यहाँ पे सिर्फ ए ही सही हो जाएगा, पॉइंट वन सही है। पढ़ लेते हैं, भारत में सर्वप्रथम मानसून हवाएं जो है कर्नाटक तथा गोवा के तट से टकराती है, जिसे मानसून प्रकोष्ठ यानी प्रकोप कहा जाता है। तो हमारा पॉइंट वन यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट के इतिहासकार बर्लिन ने किस शासक के संबंध में यह लिखा है, उनके शासन काल में सड़कें और गलियां जो है सड़कें और गलियां गायकों से भरी हुई थी। तो ये आपका हो जाएगा कैकुबाद। क्या हो जाएगा? कैकुबाद जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। भारतीय संविधान में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की संकल्पना को प्राप्त किया गया है, प्राप्त किया गया है दोस्तों, तो ये आपका हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से हो जाएगा। ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी राइट हो जाएगा। आगे प्रश्न है कि भारत में सर्वाधिक पवन ऊर्जा का उत्पादन करने वाला राज्य जो है कौन सा है? तो ये कौन सा राज्य है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तमिलनाडु। याद रखेंगे तमिलनाडु। बक्सर के युद्ध सत्रह सौ चौंसठ में विजय होने के बाद भी लॉर्ड क्लाइव बंगाल की राजनैतिक सभा अपने अधीन कर द्वैध शासन व्यवस्था के द्वैध शासन व्यवस्था को अपनाया। इसके क्या कारण थे? तो इसके कारण पूछ रहा है, इसके कारण क्या थे? तो इसके हम कारण देख लेते हैं, सभी कारण थे। देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी का वास्तविक साम्राज्यवादी चेहरा भारत के जनता के समझ उजागर न हो। ईस्ट इंडिया कंपनी के पास पर्याप्त मात्रा में कर्मचारी नहीं थे। इंग्लैंड के संसद के हस्तक्षेप का यहाँ पे भय, यानी इनमें से आपका यहाँ पे सभी पॉइंट सही हो जाएगा।
आगे हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से महालवाड़ी व्यवस्था ही विशेषताएं हैं? पढ़ लेते हैं इसको। 37 का आंसर क्या हो जाएगा? देखिए 37 की बात कर लेते हैं। देखिए पॉइंट आपका वन बोल रहा है कि इस व्यवस्था का जनक जो है हॉस्ट मैकेंजी को माना जाता है, जिसे बाद में मार्टिन बर्ड तथा जेम्स टॉमसन ने मूर्त रूप प्रदान किया है। इस व्यवस्था के अंतर्गत गांव के मुखिया से सरकार का लगान वसूली का समझौता होता था। इस व्यवस्था का मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश तथा पंजाब में लागू किया गया था, ये भी हमारा पॉइंट सही है। और ऊपर हमारा चौथा पॉइंट क्या है उसको हम भी देख लेते हैं। देखिए चौथा पॉइंट हमारा यहाँ पे दिया गया है, इस व्यवस्था ने सरकार एवं किसानों के बीच का प्रत्यक्ष संबंध जो है समाप्त कर दिया था, ये भी सही है। अनुच्छेद 123 के तहत राष्ट्रपति किस परिस्थिति में अध्यादेश जो है जारी कर सकता है? देखिए यदि राष्ट्रपति को ऐसा प्रतीत हो कि विधि निर्माण करने की तत्काल आवश्यक है तब वो कर सकता है। अगर सरकार के समक्ष आकस्मिक परिस्थिति विद्यमान हो तो भी ये कर सकता है। संसद के दोनों अथवा एक सदन सत्र में न हो तब भी वो अपना राष्ट्रपति जो है आपका अध्यादेश जारी कर सकता है। निम्न में से कौन सा विकल्प जो है सुमेलित नहीं है? देखिए मिला लेते हैं इसको। जो आपका राष्ट्रीय चावल शोध संस्थान है कटक में है, भारतीय गन्ना आपको लखनऊ में है, राष्ट्रीय मांस व पोल्ट्री बोर्ड जो है नई दिल्ली, यही हमारा यहाँ पे गलत हो जाएगा। बाकी भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान जो है ये आपको वाराणसी में देखने को मिलता है। एग्रीकल्चर शब्द की उत्पत्ति जो है हुई है किस भाषा से या किस शब्द से? तो ये आपका लैटिन शब्द से हुआ है। आंसर हमारा यहाँ पे ए हो जाएगा। किस गवर्नर जनरल ने शेरशाह सूरी का मार्ग का नाम जो है बदल करके जीटी रोड रख दिया है? तो इसका आंसर जो है 41 का हो जाएगा Lord Auckland, Lord Auckland option number C. निम्न में से कौन सा विकल्प जो है सुमेलित नहीं है? बहुत सारा इसमें क्वेश्चन जो है सुमेलित नहीं वाला है। देखिए पोंग परियोजना व्यास नदी, थीन परियोजना रावी, रास, रावी यहाँ पे राशि लिखा गया है। तुलबुल जो है आपका झेलम सही है, तुलबुल। तिलैया जो है आपका यहाँ पे चंबल नदी नहीं। अब तिलैया कहाँ पे पड़ता है आप, यानी कौन सी नदी पर पड़ता है, आप कमेंट में बताएंगे आप सभी लोग। निम्नलिखित में से किस सतह का एल्बिडो मान जो है सर्वाधिक होगा? एल्बिडो मान आंसर हो जाएगा हिम आवरण, हिम आवरण इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे प्रश्न है कि दल बदल के आधार पर एम पी एस और एम एल ए की अयोग्यता के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही नहीं है? तो सही नहीं है, देख लेते हैं 44 का। देखिए इससे संबंधित उपबंध जो है संविधान के दसवीं अनुसूची में दिया गया है जो कि सही है। दल बदल के आधार पर किसी सदस्य को अयोग्य किया जा सकता है, ये भी हमारा पॉइंट सही है। दल बदल कानून जो है निर्दलीय सदस्य पर लागू नहीं होता है, जो कि ये गलत है, इस पे भी आपका लागू होता है, ठीक है। दल बदल कानून से उत्पन्न निर्भरता संबंधित प्रश्नों का निर्णय जो है सदन के अध्यक्ष द्वारा किया जा सकता है, ये हमारा पॉइंट सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं।
निम्न में से किसने राष्ट्रपति शासन को मृत पत्र की संज्ञा दिया है? तो ये आपका हो जाएगा option number D, Bhimrao Ambedkar. Bhimrao Ambedkar. घुड़सवारी के खेल परिसर को क्या कहा जाता है? दोस्तों इसको हम कहते हैं एरिना। याद रखेंगे एरिना इसका सही आंसर हो जाएगा। प्रथम राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन 1930 में किस देश में हुआ है? तो 1930 में किस देश में हुआ है? तो ये आपका कनाडा हो जाएगा। आंसर हमारा यहाँ पे बी राइट हो जाएगा। अंग्रेजी साहित्य के लिए सर्वप्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है दिया गया है किसको? आंसर हो जाएगा अमिताभ घोष को। याद रखेंगे Amitav Ghosh, option number A right हो जाएगा। जवाहरलाल नेहरू पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? जो जवाहरलाल नेहरू पुरस्कार है ये आपको देखने को मिलता है विश्व शांति और सद्भाव, विश्व शांति और सद्भाव के क्षेत्र में दिया जाता है। गुरुजी के उपनाम से जाना जाता है कौन? देखिए गुरुजी के उपनाम से सभी लोग याद रखेंगे एम एस गोलव, गोलव यानी गोलव यहाँ पे हो जाएगा। आंसर हमारा यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। कवकों द्वारा रिजर्व भोज्य पदार्थ किस रूप में संचित होते हैं? आंसर हो जाएगा दोस्तों इक्यावन का ऑप्शन नंबर ए यानी ग्लाइकोजन के रूप में, ग्लाइकोजन के रूप में ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। आरएच तत्व के अनुसार कौन सी जोड़ी विवाह के लिए उपयुक्त नहीं है? देखिए विवाह के लिए जो है उपयुक्त नहीं है तो आर एच प्लस पुरुष तथा आर एच माइनस महिला, ये आपका विवाह के लिए उपयुक्त नहीं है, याद रखेंगे। काली मिर्च का पौधा क्या है? काली मिर्च का पौधा क्या है? तो आंसर आपका हो जाएगा बेल यानी लटा, इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि अधोलिखित में से कौन सा हार्मोन छोटी आंत में स्रावित होता है? देखिए छोटी आंत में स्रावित होता है तो ये आपका सिक्रेटिन हो जाएगा, याद रखेंगे सिक्रेटिन, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा चौवन का। वृक्क नलिकाओं के दूरस्थ कुंडलित भाग, भाग से मुख्यतः किसके आयनों का पुनरावशोषण होता है? पुनरावशोषण जो है होता है तो सोडियम क्लोराइड हो जाएगा, sodium chloride option number B. मेरुरज्जु के कार्य पूछ रहा है, स्पाइनल कॉर्ड के यहाँ पे कार्य पूछ रहा है, तो हम इसका ऑप्शन देख लेते हैं। देखिए इसमें जो पॉइंट वन दिया गया है मस्तिष्क से आने एवं जाने वाले उद्दीपनों का संवहन जो है करता है, ये पॉइंट हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। आगे जो हमारा यहाँ पे दिया गया है प्रतिवर्ती क्रियाओं में समन्वय एवं नियंत्रण करना होता है, ये भी हमारा सही है। ए बी रक्त समूह में, ए बी रक्त समूह में अगर हम बात कर लेते हैं तो एंटीबॉडी जो है नहीं रहते हैं, आंसर हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा। निम्न में से कौन सा एक मादा जनन जो है तंत्र का भाग नहीं है?
आंसर हो जाएगा 58 का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा शुक्रवाहिका। बाकी गर्भाशय, डिंबवाहिका, डिंबवाहिनी और अंडाशय ये सब आपका भाग है। निम्न में से किस समूह के जीवों का डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने के लिए यहाँ पे महत्व माना जाता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों डायटम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डायटम। धुआं आवश्यक रूप से वायुमंडल में निम्नलिखित की उपस्थिति के कारण होता है। आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन एवं सल्फर के ऑक्साइड। नाइट्रोजन एवं सल्फर के ऑक्साइड, ऑप्शन नंबर डी। आगे हमारा प्रश्न है, बोल रहा है कि पारिस्थितिकी तंत्र में एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में स्थानांतरण से ऊर्जा की मात्रा, स्थानांतरण से ऊर्जा की मात्रा जो है स्थिर रहती है। क्या होती है? स्थिर रहती है। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। कांच है एक, कांच है एक अति अतिशीतित द्रव्य पदार्थ है। आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा। लोहे की एक गेंद जिसका पृथ्वी पर भार 10 किलोग्राम है का अंतरिक्ष में भार होगा, का अंतरिक्ष में भार होगा तो शून्य किलोग्राम, शून्य किलोग्राम हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। धब्बा रहित इस्पात बनाने में लोहे के साथ प्रयुक्त होने वाली महत्वपूर्ण धातु कौन सी है? देखिए महत्वपूर्ण अगर धातु की बात कर लेते हैं तो आपका क्रोमियम हो जाएगा, याद रखेंगे क्रोमियम, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से किस एक को स्ट्रेंजर गैस भी कहते हैं? देखिए स्ट्रेंजर गैस के रूप में हम जानते हैं जिनॉन को। किसको जानते हैं? जिनॉन, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे प्रश्न हमारा क्या है, बोला कि एक मकान की छत से भूमि की ओर एक पत्थर गिराया जाता है, उस पत्थर की गतिज ऊर्जा अधिकतम कब होगी? देखिए अधिकतम की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो ये आपका भूमि पर पहुंचने के ठीक पहले होगा। आंसर हमारा यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। इथेन गैस का स्वाद थोड़ा डैश होता है, यानी थोड़ा जो है इथेन गैस का स्वाद कैसा होता है, तो थोड़ा मीठा ऐसा लगता है, मीठा ऐसा, ऑप्शन नंबर ए। बायोडीजल बनाने में किस वनस्पति का उपयोग जो है किया जाता है? बायोडीजल। आंसर हो जाएगा रतन जोत, रतन जोत जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्रिस्टोलाफ का आविष्कार किसने किया है? क्रिस्टोलाफ का जो आविष्कार है दोस्तों, आंसर हो जाएगा option number C, J C Bose ने, J C Bose, option number C. जब एक्स किरणें उत्पादित होती हैं तो, जब एक्स किरणें उत्पादित होता है तो लक्ष्य, लक्ष्य पर ताप जो है स्थिर रहता है। आंसर हमारा यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। अभिदृश्यक की फोकस दूरी का नेत्रिका की फोकस दूरी से अनुपात किसके लिए एक से अधिक होता है? किसके लिए एक से अधिक होता है? तो यह आपका हो जाएगा दूरदर्शक। आंसर हमारा यहाँ पे बी राइट हो जाएगा। तारों व आकाश गंगा का व्यास मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण जो है, है प्रयुक्त उपकरण है। आंसर हो जाएगा interfe-, interferometer, interferometer option number B.
यदि 100 वाट वाले 10 बल्ब, यहाँ पे देखिए बोल रहा है, देखिए जो आगे हमारा प्रश्न है तिहत्तर नंबर, यदि 100 वाट वाले 10 बल्ब प्रतिदिन एक घंटा जलते हैं तो प्रतिदिन विद्युत ऊर्जा के उपयोग का मान कितना होगा। देखिए इसको आराम से निकालिएगा, 100 यानी 100 वाट गुणे 10 बल्ब लिख दीजिएगा गुणे एक घंटा बराबर यहाँ बटे में आपको यहाँ पे 1000 लिख दीजिएगा, ठीक है। देखिए दो जीरो से दो जीरो ये कट गया और एक जीरो ऊपर हमारा है तो एक जीरो से ये कट गया, तो हमारा यहाँ पे ऊपर सिर्फ एक ही बच रहा है, तो हमारा यहाँ पे एक यूनिट यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। तो आप अच्छे से याद रखेंगे। विद्युत फिटिंग में एक तार को भू संपर्कित किया जाता है क्यों? आंसर हो जाएगा यदि शॉर्ट सर्किट हो तो धारा भूमि में चला जाए। आंसर हमारा यहाँ पे ए राइट आंसर हो जाएगा। आगे हमारा प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव नंबर, बोला है कि साख पत्र दिया जाता है किसके द्वारा? तो ये जो आपका दिया जाता है दोस्तों आयातकर्ता के द्वारा दिया जाता है। आंसर हमारा यहाँ पे बी राइट आंसर हो जाएगा, नोट करेंगे। आगे है जीएसटी की विभिन्न दरों के संदर्भ में अंतिम निर्णय लेने का अधिकार जो है किसे प्राप्त है? अंतिम निर्णय लेने का अधिकार जो है जीएसटी परिषद को होता है, जीएसटी परिषद ऑप्शन नंबर डी। राजस्व घाटे में से पूंजी परिसंपत्तियों के सृजन हेतु अनुदान का घटाने पर हम पाते हैं। आंसर हो जाएगा प्रभावी राजस्व घाटा। आंसर हमारा यहाँ पे डी राइट आंसर हो जाएगा। R R N Malhotra committee जो है संबंधित है किसके लिए? तो ये जो आपका समिति है दोस्तों बीमा क्षेत्र के लिए समिति यहाँ पे संबंधित होता है, सी इसका उत्तर हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही है? तो सही की बात कर लेते हैं, यह केवल सदस्य देशों के ऋण प्रदान करता है। आंसर हमारा यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। सेना की पहली महिला जज कौन बनी है? सेना की पहली महिला जज कौन बनी है? तो ज्योति शर्मा, याद रखेंगे Jyoti Sharma, option number B. देखिए करंट के लिए भी आप सभी लोग बोले थे करंट सर इसमें जो भी दिया गया है चाहे ओल्ड हो चाहे नया हो आप करवा दीजिए। तो चलिए इसको भी हम देख लेते हैं। 28 जुलाई 2021 को किसने कर्नाटक के नए मुख्य मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण किया है? आंसर इसका हो जाएगा बसवराज बोम्मई जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि देश में सबसे ऊंचे क्रिकेट स्टेडियम का निर्माण जो है कहाँ पे किया जाएगा? तो ये किया जाएगा आपका सिस्सू में। कहाँ पे? सिस्सू, ऑप्शन नंबर बी। 19 से 20 दिसंबर 2020 के मध्य आठवीं नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल का आयोजन जो है कहाँ पे हुआ था? इसका आयोजन जो है आपको गुवाहाटी में देखने को मिला है। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। 24 जनवरी 2021 को किस राज्य में राष्ट्रीय बालिका दिवस पर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना योजना अंतर्गत पंख अभियान शुरू किया गया था? किस राज्य के द्वारा पंख अभियान? तो ये आपका मध्य प्रदेश के द्वारा ये शुरू किया गया था पंख अभियान। 2 मार्च 2021 को भारत और फिलीपींस ने किस मिसाइल की संभावित आपूर्ति हेतु एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? आंसर हो जाएगा ब्रह्मोस, याद रखेंगे ब्रह्मोस इसका सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न हमारा है कि विश्व बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया जाता है? बाल श्रम निषेध दिवस, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 12 जून को। 12 जून। 29 जून 2021 को भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के कार्यालय द्वारा आत्मनिर्भर कृषि ऐप लॉन्च किया गया है। तदनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है इसमें सही है? तो सही है तो हमारे हिसाब से सभी यहाँ पे सही हो जाएगा, पढ़ लेते हैं। इस यानी यह ऐप 12 भाषाओं में उपलब्ध है। यह प्रासंगिक डेटा प्रदान करने के लिए खेत के भौगोलिक स्थिति पर निर्भर करता है। Tech Mahindra makers lab team ने आत्मनिर्भर कृषि ऐप को डिजाइन व निर्मित किया है। तो ये भी पॉइंट हमारा सही हो जाएगा। आगे है जून 2021 में किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश के राज्य आपदा प्रतिक्रिया बल द्वारा सुकून नामक परामर्श हेल्पलाइन नंबर का उद्घाटन जो है किया गया है? आंसर हो जाएगा जम्मू एवं कश्मीर, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में भारत सरकार द्वारा प्रारंभ किए गए डिजिटल इंडिया कार्यक्रम ने अपने छह वर्ष पूर्ण किए हैं। डिजिटल इंडिया कार्यक्रम का प्रारंभ जो है कब किया गया था? तो ये आपका किया गया था एक जुलाई 2015 में, एक जुलाई 2015 में। पुस्तक मोदी इंडिया कॉलिंग 2021 के लेखक कौन है? तो इसके जो लेखक है दोस्तों चांदमल कुमावत, इसका जो है सही उत्तर हो जाएगा। अगस्त 2021 में किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान नियोबोल्ट नामक नाम से भारत का पहला स्वदेशी मोटर चलित व्हीलचेयर वाहन विकसित किया गया है? आंसर याद रखेंगे आपका IIT Madras, IIT Madras option number C. 12 मई 2021 को प्रतिष्ठित पत्रिका फोर्ब्स ने विश्व के सबसे अधिक कमाई करने वाले शीर्ष 10 एथलीटों की सूची जारी किया है। इस सूची के संबंध में विकल्प में से कौन सा तथ्य जो है सही नहीं है, यानी कौन इसमें आपका यहाँ पे गलत हो जाएगा। तो इसमें डी जो है यहाँ पे गलत हो जाएगा, तो हम डी को छोड़ के जो सही उसको पढ़ लेते हैं। देखिए इस सूची में आयरलैंड के M H sorry M M A fighter Conor McGregor विगत 12 महीनों में 180 मिलियन डॉलर राशि की कमाई करने वाले पहले स्थान पर हैं। अर्जेंटीना के फुटबॉलर लियोनेल मेसी 130 मिलियन डॉलर की कमाई के साथ दूसरे स्थान पर हैं। और एक सेकेंड, हमारा ये कौन सा नंबर है? बानवे नंबर है ना, तो सी भी हमारा सही है। पुर्तगाल के फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो 120 मिलियन डॉलर की कमाई के साथ तीसरे स्थान पर हैं। तो सभी पॉइंट को आप अच्छे से याद रखेंगे। आगे हमारा है 13 मई 2021 को आरबीआई ने किस कोऑपरेटिव बैंक का लाइसेंस जो है रद्द कर दिया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पश्चिम बंगाल के यूनाइटेड कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड का। ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए राइट आंसर हो जाएगा। 20 मार्च 2021 को संयुक्त राष्ट्र महासभा के नेतृत्व में संयुक्त राष्ट्र निर्वहनीय विकास समाधान नेटवर्क द्वारा जारी विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट 2021 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए।
दोस्तों इसका उत्तर हमारा यहाँ पे डी हो जाएगा, यानी इस रिपोर्ट की सूची में एक सौ उनचास सदस्य देशों को शामिल किया गया है। विश्व के सबसे खुशहाल देशों की सूची में फिनलैंड प्रथम स्थान पर है और इस सूची में भारत का जो स्थान है एक सौ उनतालीसवां है। अब तो इसका स्थान जो है चेंज हो गया होगा। हाल ही में शिक्षक पर्व का पहला सम्मेलन वर्चुअली कब आयोजित हुआ है? तो ये आपका हुआ है तीन सितंबर दो हज़ार इक्कीस को। आ, ये सब हमारा मैथ्स का प्रश्न है, तो आप इसको आराम से बना लीजिएगा अपने पीडीएफ के थ्रू जब आप टारगेट बैच में ज्वाइन होंगे तो। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके बताएंगे। अगर आपका कोई सुझाव है, देखिए दो यानी आपका सेट सेट नंबर सेवन था, एट नाइन के बाद आपका हो सके तो डिस्कशन के साथ एक घंटे का करीबन वीडियो होगा, अगर आप उसको देख लेते हैं तो आपका सेट पूरा कंप्लीट हो जाएगा। मिलता है एक नई वीडियो में, आज के लिए इतना ही, जय हिंद।